नमस्कार मैं जोतुषा चार्य मोक्षित आप सभी लोगों का अपने इस विश्यस कारिकम में हर्दिक स्वागत करता हूं आईए आज बात करेंगे कि पॉस्ट पुर्णिमा की दिन आप ऐसे कौन से अच्च कुपाई करें जिसको करने से आपके जीवन में मा लक्षमी की अन आड़्दान करने का तप धियादी करने कींग एक बहुत ही बड़ा महत्त बताया गया है और इस दिन ऐसा कहा गया है कि अगर आपको कोई मंत्र के सिद्धी करनी हो तो आप इस दिन भी आप अपने मंत्रों को सिद्ध कर सकते हैं और ऐसे में आज के दिन मा लक्षमी की अनन्द कृपा की प्राप्ति होती है और भक्त लोग और ऐसा जोतिश चास्तर में बताया गया है कि आप मा लक्षमी के अगर विश या आपका धन बहुत ज्यादा रुका हुआ या आपको कर्ज देते हैं और आपके आपके पीवांद से अधन करने का तो ऐसे मैं, आपको आज के दिन मालक्षमी की पूजा अवस्य में करनी चाहिए क्योंकि कहा गया है कि पुर्णिमा तिति के दिन अगर हम कोई यग्य करते हैं या कोई भी अनुष्ठान करते हैं तो वह अनुष्ठान हमारा पूर्ण तया से सफल होता है जिस तरह से आपको इसके नाम से पूर्णिमा यानि कि कोई भी कारियों को पूर्ण तया से समाप्ट करने वाला होता है पूर्णिमा तिति तो इस दिर किया हुआ यग्य किया अनुष्ठान हमारा अवस्ते में परिपूर्ण होता है तो आपको इस दिन क्या करना है पूर्णिमा तिति के दिन अगर आप कि मंदिर में नहीं जा रहे हैं तो आप अपने घर पे किसी ब्रह्मन देपता को बुला करके मालक्षमी के मंत्रों से आप मालक्षमी का विश्यक करें स्रिक्सुक्त और कणक्धारा के मंत्रों से अगर आप इस दिन मालक्षमी का विश्यक करते हैं तो इससे आपके जीवन में म ध्वहगवान कुवेर्देप्ता की यंत्र को आप आप अवश्य में बस्तापित करें और आपके जीवन में मालक्षमी की अनन्द करपा की प्राप्ति होगी से और उसतरह से पूरν तया से विधिवक्त आप मालक्षमी का पूजन करें अर्चन करें और इस दिन मालक्षमी को अगर आप गुलाबी रंग के वस्त्र अर्पन करते हैं तो इससे भी आपके जीवन में मालक्षमी अतिप्रशन होंगी और आपके जीवन में शुक्षांद समर्दी की प्राप्ति देंगी और आपके सभीवनों कामनाओं को मा लक्षमी अवस्टे मेव परिपुरने करेगी तो आप सभी लोग आज के दिन इस विशेश उपाय को अवस्टे मेव करें इससे आपके जीवन में मा लक्षमी की अनंत किरपा की प्राप्ति होगी और माल अच्छमी आपके गरिया में आपके वेपार में आगर के छीर काल तक आगर के विराजी तरेंगी और आप सभी भक्तों का करल्यान करेंगी नमस्कार